नमस्कार, स्वागत है आप सभी का EducationKey86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। बिहार प्रधान शिक्षक भर्ती को लेकर एक अपडेट आई है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि चालीस हज़ार पाँच सौ छः प्रधान शिक्षकों की नियुक्ति के बारे में यह प्रक्रिया अपडेट की गई है। EXAM DATE कब है, निगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, जिलावार रिक्तियां कितनी हैं और एग्जाम पैटर्न क्या है, इन सब के बारे में चर्चा करेंगे। साथ ही दोस्तों आपको बता दें कि प्रधान शिक्षक के अलावा भी 6421 पदों की प्रधानाध्यापक की वैकेंसी निकाली गई थी BPSC के माध्यम से, जहां पे 421 छात्रों का है ना, 420 नव चयनित अभ्यर्थी जो है जो कि प्रधानाध्यापक बनेंगे। ये सीधी रिक्रूटमेंट हुई थी दोस्तों। इसका एक एग्जाम दिया, दिया, दिया जाना था जिसमें कि 420 छात्रों ने यहाँ पे चयनित किए गए हैं और इनकी पोस्टिंग इसी माह हो जाएगी। लेकिन बचे 6000 सीटों के बारे में भी यहाँ पे अपडेट दिया गया है, तो इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे। सारी डिटेल आपको ऑफिशियल अपडेट करके दी जा रही है और एक ऑफिशियल न्यूज़ अपडेट आया है दोस्तों, इसके बारे में पहले उसको समझने का प्रयास करते हैं। जैसा कि आज की खबर दैनिक भास्कर में इसका अपडेट दिया गया है दोस्तों, जहां पे नगर निकाय चुनाव के कारण जो है 18 दिसंबर को ये परीक्षा होनी थी चालीस हजार पाँच सौ छह प्रधान शिक्षकों की भर्ती को लेकर। जी हाँ दोस्तों, 18 दिसंबर को यह परीक्षा नहीं होगी अब, चूंकि यहाँ पे नगर निकाय चुनाव अभी भी डेट दे दिया गया है। 18 और 28 तारीख को इसका नगर निकाय का चुनाव है बिहार में। पटना, भागलपुर, मुजफ्फरपुर, गया सहित 14 ऐसे जिले हैं जहां पे 210 केंद्रों पर परीक्षा ये होगी दोस्तों, जो कि 22 दिसंबर इसका डेट निर्धारित किया गया है। 23 दिसंबर जो आपका डेट है दोस्तों बिहार एसएससी सीएचएसएल सीजीएल का है, और 24 दिसंबर जो कि यहाँ पे इसका जो दूसरा पाली है बिहार एसएससी सीजीएल का ही ये होगा, और ये 22 दिसंबर को डेट निर्धारित किया गया है BPSC के माध्यम से। तो दोस्तों आपको बता दें कि करीब चालीस हजार पाँच सौ छः प्रधान शिक्षक की भर्ती के लिए 22 दिसंबर को ये होगी परीक्षा। पहले यह परीक्षा 18 दिसंबर को निर्धारित थी, लेकिन यह जो है इस दिन नगर निकाय चुनाव होने के चलते यह इसकी डेट बढ़ाई गई है। 150 जो कि अंकों की यह परीक्षा होगी। थोड़ा सा एग्जाम पैटर्न समझते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं 150 क्वेश्चन होंगे यहाँ पे, और 150 ही जो होंगे वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे। हर प्रश्न का एक नंबर होगा, और यहाँ पे निगेटिव मार्किंग भी रखा गया है दोस्तों 0.25। तो ये ध्यान रखिएगा, निगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे है और यहाँ पे ये इसका अपडेट दिया गया है। 0.25% जो है निगेटिव मार्किंग होगी, यानी कि प्रश्न के गलत उत्तर देने पर एक अंक काटे जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, चार प्रश्न अगर आप गलत करते हैं तो आपका एक मार्क्स चला जाएगा। पटना, भागलपुर, मुजफ्फरपुर और गया सहित 14 जिलों में करीब 210 केंद्र बनाए गए हैं जहां पे आप अभ्यर्थी जो है इसका परीक्षा देंगे। जी हाँ, इस परीक्षा के लिए आपको बता दें कि करीब एक लाख उन्नीस हजार, जी हाँ एक लाख उन्नीस हजार जो है प्रारंभिक परीक्षा के लिए अभ्यर्थी पार्टिसिपेट करेंगे। एक पद पर औसतन अगर देखा जाए दोस्तों तो तीन शिक्षक अभ्यर्थी होंगे, यानी कि एक पद के लिए जो है यहाँ पर जो है तीन लोग जो है फाइट करेंगे, ये ध्यान रखेंगे। औसतन शिक्षक जो औसतन तीन शिक्षक अभ्यर्थी होंगे। अगले सत्र की बात करें दोस्तों तो 2023 चौबीस से या दो हज़ार तेईस चौबीस से प्रारंभिक स्कूलों में प्रधान शिक्षक मिल जाएंगे और 20 मई तक जो है, 20 मई तक जो अपडेट दिया गया है, 20 मई तक एक लाख सात हज़ार शिक्षकों से शिक्षकों ने आवेदन दिया था। दोबारा 9 से लेकर 23 सितंबर तक जो है आवेदन लेने पर बारह हज़ार और शिक्षकों ने आवेदन किए हैं। तो ये एक इम्पॉर्टेंट अपडेट है यहाँ से, इसको ध्यान में रखिएगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ से फिर से आपका रिक्रूट किया गया था, जिसमें कि बारह हज़ार अभ्यर्थी जो है शिक्षक आवेदन और किए थे। फिलहाल आपको बता दें दोस्तों कि प्रधान शिक्षक के अलावा जो है प्रधानाध्यापकों की वैकेंसी चल रही है। BPSC के माध्यम से छः हज़ार चार सौ इक्कीस पदों की भर्ती निकाली गई थी, जहां पे जो एग्जाम हुआ था लास्ट टाइम उसमें 420 जी हाँ शिक्षक ने के सफल होने के बाद यहाँ पे प्रधान शिक्षक परीक्षा के सिलेबस सरल किए गए और सिलेबस पर पहले ही शिक्षा विभाग और BPSC के अधिकारी जो कि अधिकारियों के बीच एक बैठक हुई थी और इसकी सहमति बन चुकी है। यानी कि सिलेबस को भी यहाँ पे चेंज किया गया है। आप लोग नया सिलेबस जाके देख सकते हैं BPSC का ऑफिशियल वेबसाइट पे। जो भी छात्र यहाँ पे प्रधान शिक्षक भर्ती के अलावा जी हाँ प्रधानाध्यापक की इस भर्ती को देने जा रहे हैं। दोस्तों आपको बता दें कि दो घंटे पहले दो घंटे की परीक्षा होगी ये कंप्लीट। हर प्रश्न जो होगा एक अंक का होगा। डीएलएड विषय में पचहत्तर अंक आपको सीधे मिल जाएंगे, जबकि सामान्य अध्ययन में आठवीं स्तर पे अगर बात करें, जी हाँ आठवीं परीक्षा आठवीं कक्षा के स्तर पे, तो प्रारंभिक गणित के बीस अंक, सामान्य विज्ञान के पंद्रह अंक, राष्ट्रीय महत्व और समसामयिकी घटना यानी कि करंट अफेयर के दोस्तों यहाँ पे दस अंक और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन और इसमें बिहार का योगदान कितना है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का योगदान कितना है, उससे जुड़े हुए दस अंक आपको मिलेंगे, दस क्वेश्चन होंगे। भूगोल के दसवीं कक्षा के आधार पे दोस्तों दस अंक होंगे। सामाजिक अध्ययन की बात करें तो ये भी दसवीं कक्षा के आधार पे होगा और दस अंक होंगे यहाँ पे। प्रत्येक प्रश्न का एक अंक होगा और प्रत्येक गलत उत्तर देने का यहाँ पे पॉइंट टू फाइव नंबर काट लिया जाएगा। यहाँ पे अब निगेटिव मार्किंग को भी इंक्लूड किया गया है। परीक्षा अवधि दोस्तों दो घंटे की होगी। इसके बाद दोस्तों आपको बता दें कि इसमें कोई इंटरव्यू नहीं है। जी हाँ, सीधी भर्ती है, एग्जाम दीजिए और नियुक्ति पाइए। जी हाँ दोस्तों, लिखित परीक्षा में सामान्य वर्ग के उम्मीदवार जो होंगे एटलीस्ट फोर्टी परसेंट पास होने के लिए नंबर लाएंगे तो उनका सिलेक्शन यहाँ से कर लिया जाएगा। चार सौ बीस जो यहाँ पे सेलेक्ट हुए हैं दोस्तों प्रधानाध्यापक के लिए, इस माह के अंत तक हाई स्कूलों में प्रधानाध्यापक के पद के लिए चयनित पोस्टिंग हो जाएगी। BPSC ने छः हज़ार चार सौ इक्कीस वैकेंसी निकाली प्रधानाध्यापकों के लिए, जिसकी परीक्षा ली गई थी। इसमें दोस्तों चार सौ बीस सफल हुए थे। सफल अभ्यर्थियों की काउंसलिंग जो है अट्ठाईस से लेकर दो दिसंबर तक की जाएगी। आपको बता दें कि तीन सौ पंचानवे ने काउंसलिंग करा लिया है। शेष बचे हुए अभ्यर्थियों के लिए काउंसलिंग अंतिम तिथि जो है नौ दिसंबर को निर्धारित की गई है। काउंसलिंग के बाद दोस्तों सफल अभ्यर्थी को स्कूल आवंटित कर दिया गया है, फिर उनकी पोस्टिंग भी कर दी जाएगी। तो ये दोस्तों आपको अपडेट दिया गया है प्रधान अध्यापक के लिए और यहाँ पे अपडेट दिया गया है प्रधान शिक्षक के लिए, जिसका एग्जाम यहाँ पे बाईस दिसंबर को होना है।
अब यहाँ पे जो एक अपडेट दिया गया है दोस्तों, प्रधान शिक्षकों का जिलावार रिक्तियाँ कितना कितना है हर एक ज़िले में, तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। पटना में यहाँ पे 1980 है सबसे ज़्यादा, बक्स पूर्वी चंपारण 1914 है, मधुबनी 1823 है, 1833 है, मुजफ्फरपुर सोलह है, पश्चिम चंपारण सोलह है, समस्तीपुर पंद्रह सौ उनचालीस है, अररिया तेरह सौ सत्ताईस है, औरंगाबाद दस सौ उनचालीस है, बांका में बारह सौ बीस है, बेगूसराय में सात सौ अड़तीस है, भागलपुर में नौ सौ दो है, भोजपुर में ग्यारह सौ उनचालीस है, तो बक्सर में छः सौ इक्यावन है, दरभंगा में अठारह चौदह सौ चौबीस है, गया में सोलह सौ संतानवे है और गोपालगंज में दोस्तों दस सौ पचास है, जमुई में आठ सौ अट्ठाईस है, कटिहार में ग्यारह सौ पंद्रह है, किशनगंज आठ सौ बारह, मधेपुरा आठ सौ दस और नालंदा तेरह सौ बावन और नवादा नौ सौ तिरसठ और पूर्णिया तेरह सौ चौवन और रोहतास में बारह सौ इकहत्तर सीट यहाँ पे रिक्त हैं, जिसकी रिक्तियाँ यहाँ पर इस परीक्षा के बाद भरी जाएंगी। तो गुड लक है आप लोगों को। लगातार 22 दिसंबर को भी आपका एग्ज़ाम है। जिन छात्रों ने यहाँ पे बिहार एसएससी सीजीएल का फॉर्म भरा है उनका भी एग्ज़ाम 23 को है और 24 को है। तो यहाँ पे दोस्तों बिहार एसएससी का एग्ज़ाम है या BPSC का एग्ज़ाम है, तो दोनों में यहाँ पे अपडेट देखकर ही दिया गया है, आपके EXAM DATE को देखकर यहाँ पे सब कुछ अपडेट किया गया है। तो फिलहाल इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, और इस विभाग को लेकर ये अपडेट जो दिया गया है हम आप तक साझा किए हैं। और अगर आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भी ज़रूर पूछ लीजिएगा। दोस्तों एक अपडेट और आ रहा है यूपीएससी परीक्षा को लेकर, जो कि अभी आपको बता दें कि चार साल में 2022 में सबसे अधिक या पच्चीस सौ उनतीस ने क्वालिफाई किया है इस बार मेंस, जबकि यहाँ पे तेरह हज़ार नब्बे अभ्यर्थी चयनित हुए थे पीटी एग्जाम में। अब ये कुल वैकेंसी दोस्तों 1022 पदों की निकाली गई है, जिसका एग्जाम हुआ था, और 1022 पदों के लिए यूपीएससी आयोजित किया था यह परीक्षा, जिसके कारण जो है इस कारण जो है अधिक उम्मीदवार ने क्वालिफाई किया है। यानी कि अब एक पद के लिए दो से अधिक कैंडिडेट का बीच मुकाबला है। इस प्रकार जो है 2021 में एक पद के लिए तीन उम्मीदवारों के बीच में ये टक्कर देखा जा सकता है। आपको बता दें कि कितनों ने किया है इंटरव्यू क्वालिफाई, तो ये भी अपडेट यहाँ पे दिया गया है अभी तक का। 2019 में आठ आवेदन थे, ग्यारह हज़ार आठ सौ पैंतालीस जो है प्रीलिम्स में थे, मेंस तेईस सौ चार थे, चयनित हुए थे आठ सौ उनतीस। दो हज़ार बीस में ये आंकड़ा सात सौ इकसठ हुआ, जहाँ पे सीट जो है प्रीलिम्स निकाले थे दस हज़ार पाँच सौ चौंसठ और दो हज़ार तिरपन जो है मेंस में क्वालिफाई किए थे, जहाँ पे सात सौ इकसठ लोग जो है चयनित हुए थे। 2021 में यह आंकड़ा छः सौ पचासी हो गया और 2022 में अभी देखना बाकी है। यहाँ पे तेरह हज़ार नब्बे जो है छात्र प्रीलिम्स क्लियर किए हैं, पच्चीस सौ उनतीस जो है मेंस क्लियर किए हैं। अब इंटरव्यू के जो अपडेट आएंगे तो अभी बाकी है यहाँ पे देखना। तो ये रहा पिछले साल का आंकड़ा दोस्तों, और जो पिछले साल का कट ऑफ गया था, फाइनल कट ऑफ 2019 में नौ सौ इकसठ गया था, यह मेंस में सात सौ इक्यावन गया था। 2020 में 736 मेंस में गया था, नौ फाइनल कट ऑफ गया था। 2021 में 745 मेंस का कट ऑफ था और फाइनल कट ऑफ नौ सौ तिरपन था। तो कट ऑफ सामान्य वर्ग का ही यहाँ पे सिर्फ दिया गया है दोस्तों, जो कि यहाँ पे अप टू डेट किया गया है। तो वैकेंसी बढ़ने के अभी आसार दिख रहे हैं यूपीएससी के भी। एक पद पर दो उम्मीदवार के बीच ये प्रतिस्पर्धा होने वाली है, जिसका बाद इंटरव्यू के बाद ये सारा डिटेल यहाँ पे जारी कर दिया जाएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे आपसे अगले नई वीडियो में नए अपडेट के साथ। और बिहार एसएससी सीजीएल वालों के छात्रों का EXAM DATE यहाँ पे 23 और 24 दिसंबर है। वो जो भी छात्र तैयारी कर रहे हैं हमारे साथ हमारे चैनल वाई टी एजुकेशन पे आप लोग जुड़िए। शाम 8 बजे आपको एक प्रैक्टिस टेस्ट दिया जा रहा है जो कि आपकी परीक्षा से संबंधित है, तो इस प्रैक्टिस सेट को जरूर लगाएं। All the best, good luck है आपको।